हलो फ्रेंट्स इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूँ होली स्पेशल ठंडाई मसाला की रेज़पी जो की बहुत जादा फ्लेवरफुल और हेल्दी होता है इसे यूज़ करके जो हम ठंडाई ड्रिंक बनाते हैं वो तो बहुत बहुत जादा टेस्टी होत है तो होली के ओकेशन पर ये ड्रिंक अल्मोस्ट हरे घर में बन दी है तो इसलिए मैंने सोचा कि इस ओकेशन पर ठंडाई मसाला की रेजपी शेयर करना सबसे बेस्ट रहेगा तो इस मसाले में जो मैंने ड्राइ रोस पेटल्स यूज़ किये है वो हमारे घर के फ्रेश र अब मैं इस में अड्र करूंगी एक टेबल स्पून भर कर खसकस और एक टेबल स्पून भर कर ही कते हुए पिस्ते और फिर मैंने एड़ की है एक टेबल स्पून भर कर सौंफ और दस से बारा साबुत काली मिर्चे और इलाइची जो की है साथ से आठ अब इन सारे इंग्रीडियन्स को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इन्हें ड्राय रोस्ट करेंगे तो इन्हें ड्राय रोस्ट करना इसलिए जरूरी है क्योंकि इससे यह हलके क्रण्ची हो जाएंगे और फ्लेवर फुल भी और जो मसाला होगा वो बहुत अच्छी तरह से पिर्सा जाएगा अब इन्हें भूनते हुए हमें तीन से चार मिनट हो गए हैं अब हम इसमें एड करेंगे कुछ ड्राय रोस पेटल्स और फिर इसे थोड़ा सा हिलाएंगे और फ्लेम को आफ कर देंगे अब माण कमकरें और लास में मैं एड करेंग फिछ फ्रेंड केसर के तो केसर एड करने के बाद आप इसे हलका सा मिक्स करें और इन सारे इंग्रीडियंस को अच्छी तरह से ठंडा कर ले ठंडा होने के बाद इन्हें आप ट्रांस्फर करें एक ग्राइंडिंग जार में और इसे अच्छी तरह से पीस ले अब आप देख सकते हैं कि ठंडाई मसाला अच्छी तरह से पिस चुका है तो अगर आप घर पर ठंडाई मसाला प्रिपेर करें तो उसका फ्लेवर टेस्ट और हेल्थ बेनिफिट्स बहुत साधे होते हैं तो चलिए अब हम बनाते हैं ठंडाई उसके लिए एक ब्लेंडर में मैंने एड किया है एक गलास भर कर ठंडा दूद और फि दो चमज भर कर ठंडाई मसाला के अब मैं इसमें एड करूँगी एक चमज भर कर पिसी हुई चीनी और इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी अब ये तैयार हो गई है बेसिक ठंडाई ड्रिंक इसे अब गार्णिश करेंगे ड्राइ रोस पेटल्स और कुछ स्ट्रेंड्स केसर के साथ चलिए अब बनाते हैं दूसरी से ठंडाई की ड्रिंक इसके लिए मैंने ब्लेंडर में एड किया है एक ग्लास भर कर ठंडा दूद और फिर मैं इसमें एड करूँगी दो चमच ठंडाई मसाला एक चमच भर कर पिसी हुई चीनी और फिर इसमें मैं एड करूँगी केसर वाला दूद तो यहां मैंने थोड़े से दूद में केसर के कुछ स्ट्रेंड्स सोग करके रख दिये थे अगर आप इस तरह से केसर वाला दूद डाल कर ठंडाई बनाएंगे तो इसका फ्लेवर बहुत जादा अच्छा आता है जिसे केसर का फ्लेवर पसंद हो तो उसे यह ड्रिंक बहुत ही अच्छी लगेगी तो इसे अब अच्छी तरह से ब्लेंड कर लें तो आप देख सकते हैं कि इस ड्रिंक का कलर भी बहुत जादा अच्छा आया है अब इसे भी हम गार्णिश करेंगे कुछ स्ट्रेंट्स केसर के साथ, ड्राय रोस पैटल के साथ और चॉप्ट पिस्ते के साथ तो दूनों ही ड्रिंक्स बहुत जादी रिफ्रेशिंग और टेस्टी बनी थी आप भी इस ड्रिंक्स को ज़रूर ड्राय कीजिएगा इस होली के ओकेजिन पर और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा आपको मेरी ये थंडाई मसाला की रेसिपी और थंडाई की रेसिपी कैसे लगी और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा थैंक्स फॉर वाचिंग